हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 22 अप्रैल से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसकी pdf डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में फोर्ब्स सूची में एशिया के टॉप थर्टी वैज्ञानिकों में यूपी की श्रुति पांडे का नाम शामिल किया गया, वह यूपी के किस जिले से हैं? ऑप्शन नंबर ए है गोरखपुर, बी है नोएडा, सी है लखनऊ और डी है कानपुर। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A Gorakhpur. Gorakhpur की युवा वैज्ञानिक श्रुति पांडे को मशहूर अमेरिकी बिजनेस पत्रिका फोर्ब्स ने एशिया के सर्वश्रेष्ठ युवा वैज्ञानिकों में शामिल किया है। पत्रिका के प्रबंधन ने श्रुति को ईमेल के जरिए यह जानकारी दी है। श्रुति ने इस उपलब्धि से न केवल पूर्वांचल बल्कि देश का नाम दुनिया में रोशन किया है। इस सूची में 30 या उससे कम उम्र के उन युवा वैज्ञानिकों को शामिल किया जाता है जिन्होंने उद्योग, विनिर्माण या ऊर्जा के क्षेत्र में कोई ऐसा शोध किया है जो समाज और उद्योग जगत के लिए उपयोगी साबित हो रहा है। तो दोस्तों, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर की निवासी श्रुति पांडे का नाम जो है वो एशिया के 30 सर्वश्रेष्ठ युवा वैज्ञानिकों की सूची में शामिल किया गया है। अब दोस्तों, आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये जो सूची है इसमें 30 वर्ष या उससे कम उम्र के युवा वैज्ञानिकों को शामिल किया गया है। और दोस्तों, जो श्रुति पांडे हैं ये गोरखपुर की निवासी हैं, तो इन्हें किस शोध के लिए इस सूची में शामिल किया गया है? तो इन्होंने गेहूं के डंठल व धान के पुआल से मकान निर्माण पर शोध किया है, तो इसी उपलब्धि के लिए इन्हें इस सूची में शामिल किया गया है। और दोस्तों, इसमें इन्होंने किया क्या है कि गेहूं के डंठल व भूसे के बने पैनल से कम लागत में टिकाऊ मकान तैयार कर दुनिया को इन्होंने चकित कर दिया है। तो इस पर इन्होंने शोध किया है। इसी वजह से जो फोर्ब्स पत्रिका है उसने एशिया के सर्वश्रेष्ठ 30 युवा वैज्ञानिकों की सूची में इन्हें शामिल किया है। अब यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं श्रुति पांडे। अब दोस्तों, ये गोरखपुर की निवासी हैं, तो गोरखपुर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं कि गोरखपुर का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट क्या है, तो टेराकोटा गोरखपुर का एक जिला एक उत्पाद है। और दोस्तों, जिस तरह से हर एक जिले के लिए एक जिला एक उत्पाद होता है, उसी तरह से हर एक जिले के लिए एक जिला एक खाद्य पदार्थ की भी शुरुआत उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने की है। और सबसे पहले गोरखपुर के लिए एक जिला एक खाद्य पदार्थ के तौर पर चुना गया है सुनहरी शकरकंद को। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, अप्रैल 2021 में किस राज्य ने अस्पतालों को ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए 10 ऑक्सीजन संयंत्र स्थापित करने का निर्णय लिया है? ऑप्शन नंबर ए है बिहार, बी है उत्तर प्रदेश, सी है झारखंड और डी है उड़ीसा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B Uttar Pradesh. Uttar Pradesh सरकार ने अस्पतालों को ऑक्सीजन की निर्बाध आपूर्ति के लिए 10 ऑक्सीजन संयंत्र स्थापित करने का निर्णय लिया है। डीआरडीओ अधिकारियों की एक टीम इस कार्य में राज्य प्रशासन की मदद करेगी। सरकार के प्रवक्ता के अनुसार ये प्लांट एक सप्ताह में बन जाएंगे। अब दोस्तों ये जो प्लांट हैं इसे बनाने में जो डीआरडीओ की एक अधिकारियों की टीम है इस कार्य में राज्य प्रशासन की मदद करेगी। और यहाँ पर जो डीआरडीओ है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो defence research and development organisation, DRDO का फुल फॉर्म होता है। और दोस्तों डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? तो आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ अट्ठावन को। कब? उन्नीस सौ अट्ठावन को डीआरडीओ की स्थापना हुई थी। और डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो न्यू दिल्ली में इसका मुख्यालय है, ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश कोऑपरेटिव यूनियन के सभापति हनुमान मिश्रा का निधन हो गया, यह किस जिले से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है गोरखपुर, बी है बलरामपुर, सी है कानपुर और डी है बहराइच। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C Kanpur. Uttar Pradesh cooperative union की प्रबंध समिति के सभापति हनुमान स्वरूप मिश्रा का मंगलवार सुबह निधन हो गया। बताया जा रहा है कि वह काफ़ी समय से लखनऊ स्थित पीजीआई में भर्ती थे। हनुमान मिश्रा अभी 9 दिसंबर को ही उत्तर प्रदेश कोऑपरेटिव यूनियन की प्रबंध समिति का चुनाव जीते थे। भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें इस पद के लिए प्रत्याशी बनाया था। ये उत्तर प्रदेश के कानपुर के निवासी थे। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश के कानपुर के निवासी हनुमान स्वरूप मिश्रा का मंगलवार को निधन हो गया और ये उत्तर प्रदेश कोऑपरेटिव यूनियन की प्रबंध समिति के सभापति थे। अब दोस्तों ये कानपुर के निवासी थे, तो कानपुर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों कानपुर का उपनाम क्या है? तो इसे उद्योग नगर और इसे चर्म नगर के नाम से जाना जाता है। कानपुर गंगा नदी के दक्षिण तट पर बसा हुआ है और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर से नेतृत्व किसने किया था? तो नाना साहब ने, जिन्हें धुंधु पंत के नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर से नेतृत्व किया था। और दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो आपको ध्यान रखना है कि ये थी सरोजिनी नायडू और इन्होंने 1925 में कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी।
और दोस्तों 1924 में जो हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन था यानी एच आर ए, इसकी स्थापना कानपुर में हुई थी। कब हुई थी? तो 1924 में, ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों कानपुर का जो एक जिला एक उत्पाद है वो क्या है? तो चमड़ा उत्पाद कानपुर का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है। और कानपुर का जो प्रमुख मेला या महोत्सव है वो कौन सा है? तो बिठूर मेला या बिठूर महोत्सव, ये कानपुर का प्रमुख मेला या महोत्सव है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें कानपुर से रिलेटेड आपको अच्छे से ध्यान रखनी है, ये लगातार एग्जाम में पूछे जाती हैं। और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं हनुमान स्वरूप मिश्रा, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन है, अप्रैल 2021 में जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत की रैंक क्या है? ऑप्शन नंबर ए है 128, बी है 130, सी है 138 और डी है 142। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी 142। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स पर 180 देशों की सूची में भारत 142वें स्थान पर है। भारत को अपना कार्य ठीक से करने की कोशिश करने वाले पत्रकारों के लिए सबसे खतरनाक देशों में एक कहा जाता है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स अथवा विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 20 अप्रैल 2021 को अंतर्राष्ट्रीय लाभ संगठन रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा प्रकाशित किया गया है। इस सूची में नॉर्वे सबसे ऊपर है और उसके बाद फिनलैंड और तीसरे नंबर पर जो है वो है डेनमार्क। इस सूची में सबसे नीचे इरिट्रिया देश है। तो दोस्तों ये भी आपको ध्यान रखना है कि जो सबसे नीचे पायदान पर है वो कौन सा देश है, तो इरिट्रिया। और इसमें भारत की रैंक क्या है, तो 142वें स्थान पर भारत इसमें रहा है। अब दोस्तों जो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक है ये होता क्या है, तो इसके बारे में थोड़ा समझते हैं। दोस्तों ये जो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक है इसे सबसे पहले तो ये समझना है कि जारी कौन करता है। तो इसे प्रत्येक वर्ष रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा जारी किया जाता है। और इसकी जो प्रथम संस्करण है उसे कब प्रकाशित किया गया था, तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक का जो प्रथम संस्करण है वो वर्ष 2002 में प्रकाशित किया गया था। ठीक है, अब दोस्तों ये जो सूचकांक है ये पत्रकारों के लिए उपलब्ध स्वतंत्रता के स्तर पर 180 देशों की रैंकिंग इसमें की जाती है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों ये जो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक है इसमें ये आकलन किया जाता है कि किसी भी देश में मीडिया के लिए यानी पत्रकारों के लिए कितनी स्वतंत्रता है और उन्हें कितनी सुरक्षा प्रदान है। तो इन्हीं सारी चीज़ों को लेकर के ये जो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक है ये प्रत्येक वर्ष जारी किया जाता है। और दोस्तों एक और बात आपको ध्यान में रखनी है कि जो नॉर्वे देश है ये 2021 की सूची में पहले स्थान पर रहा है और ये 2020 की सूची में भी पहले स्थान पर रहा था, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, किस देश के वैज्ञानिकों ने साइबेरिया में स्थित दुनिया की सबसे गहरी झील बैकाल में बैकाल जीवीडी यानी गीगाटन वॉल्यूम डिटेक्टर नामक दुनिया का सबसे बड़ा under water neutrino telescope launch किया है? ऑप्शन नंबर ए है अमेरिका, बी है रूस, सी है जापान और डी है चीन। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी रूस। रूसी वैज्ञानिकों ने साइबेरिया में स्थित दुनिया की सबसे गहरी झील बैकाल में बैकाल जीवीडी यानी गीगाटन वॉल्यूम डिटेक्टर नामक दुनिया का सबसे बड़ा under water neutrino telescope launch किया है। इस टेलीस्कोप का निर्माण वर्ष 2016 में इसलिए शुरू किया गया था ताकि न्यूट्रिनो नामक रहस्यमयी मूलभूत कणों का विस्तार से अध्ययन किया जा सके और उनके संभावित स्रोतों का निर्धारण किया जा सके। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि दुनिया की सबसे गहरी झील यानी बैकाल झील में बैकाल जीवीडी नामक दुनिया का सबसे बड़ा अंडर वाटर न्यूट्रिनो टेलीस्कोप किस देश ने लॉन्च किया है? तो रूस ने इसे लॉन्च किया है। और दोस्तों रूस की राजधानी क्या है? तो मॉस्को। और रूस के जो राष्ट्रपति हैं वो हैं व्लादिमीर पुतिन। और रूस की मुद्रा क्या है? तो रूसी रूबल रूस की मुद्रा है। तो ये सारी चीज़ें रूस से रिलेटेड आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, इटली ने हाल ही में किस देश में पहला मेगा फूड पार्क लॉन्च किया जिसमें खाद्य प्रसंस्करण सुविधाएं शामिल हैं? ऑप्शन नंबर ए है भारत, बी है नेपाल, सी है बांग्लादेश और डी है रूस। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A Bharat. Italy ने हाल ही में भारत में पहला मेगा फूड पार्क लॉन्च किया जिसमें खाद्य प्रसंस्करण सुविधाएं शामिल हैं। यह देश में शुरू की गई पहली इतालवी भारतीय खाद्य पार्क योजना है। इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य कृषि और उद्योग के बीच इंटरेक्शन विकसित करना है। साथ ही यह परियोजना क्षेत्र में कुशल प्रौद्योगिकियों के अनुसंधान और विकास पर ध्यान केंद्रित करेगी। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि इटली ने हाल ही में भारत में पहला मेगा फूड पार्क लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है, किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी रॉसकॉस्मोस इसी वर्ष अक्टूबर माह में अपने लूनर 25 मिशन को लॉन्च करने की योजना बना रही है? ऑप्शन नंबर ए है चीन, बी है रूस, सी है इजराइल और डी है कनाडा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी रूस। रूस की अंतरिक्ष एजेंसी रॉसकॉस्मोस इसी वर्ष अक्टूबर माह में अपने लूनर 25 मिशन को लॉन्च करने की योजना बना रही है। रूस का लूनर लैंडिंग मिशन लूनर 25 चंद्रमा की सतह के नीचे जमी बर्फ का अध्ययन करेगा, जिसे भविष्य में अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा एक संसाधन के रूप में प्रयोग किया जा सकेगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो लूनर 25 ये मिशन है ये किस देश का है? तो ये रूस का मिशन है। और दोस्तों जिस तरह से हमारे देश भारत की जो अंतरिक्ष एजेंसी है इसरो, उसी तरह से जो अमेरिका की एजेंसी है नासा, तो इसी तरह से जो रूस की अंतरिक्ष एजेंसी है उसका नाम क्या है? तो आपको ध्यान रखना है रॉस कॉस्मोस, ये रूस की अंतरिक्ष एजेंसी है। और ये जो लूनर 25 मिशन है ये किस देश का है? तो रूस से रिलेटेड ये मिशन है, ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, इंडिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2021 कहाँ आयोजित होने वाला था? ऑप्शन नंबर ए है मुंबई, बी है नई दिल्ली, सी है जयपुर और डी है जम्मू। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B New Delhi. India open badminton tournament 2021 को नई दिल्ली में कोविड 19 मामलों में अचानक वृद्धि के कारण स्थगित कर दिया गया है। यह टूर्नामेंट नई दिल्ली के केडी जाधव इंडोर हॉल में 11 से 16 मई 2021 से आयोजित किया जाना था। 2021 संस्करण पहले से ही एक बायो सिक्योर बबल में आयोजित किया जाना था, जिसमें कोई दर्शक और मीडिया नहीं होते हैं। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो इंडिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2021 है इसका आयोजन नई दिल्ली में किया जाना था, लेकिन कोविड 19 के मामलों को देखते हुए इसे स्थगित कर दिया गया है। जबकि जो इस ये टूर्नामेंट है इसका आयोजन सिक्योर बबल में किया जाना था, लेकिन फिर भी इसे कैंसिल कर दिया गया है। और ये कहाँ पर किया जा रहा था? तो नई दिल्ली के केडी जाधव इंडोर हॉल में इसका आयोजन किया जा रहा था। फिलहाल इसे स्थगित कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, अप्रैल 2021 में निम्नलिखित में से किसने अपने ग्राहकों के लिए ई भुगतान की सुविधा के लिए पेटीएम के साथ भागीदारी की है? ऑप्शन नंबर ए है एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस, बी है ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी, सी है भारतीय जीवन बीमा निगम और डी है एचडीएफसी स्टैंडर्ड लाइफ। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, भारतीय जीवन बीमा निगम। भारतीय जीवन बीमा निगम यानी एलआईसी ने अपने ग्राहकों के लिए ई भुगतान की सुविधा के लिए पेटीएम के साथ भागीदारी की है। इससे पहले एलआईसी ने एक और भुगतान गेटवे के साथ भागीदारी की थी और अब अधिकांश भुगतान डिजिटल मोड में स्थानांतरित होने के कारण तथा एक नए अनुबंध की जरूरत होने के कारण नई साझेदारी की गई है। महामारी के बाद एलआईसी में काफ़ी डिजिटल भुगतान हो रहे हैं। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो एलआईसी है, भारतीय जीवन बीमा निगम, इसने किसके साथ भागीदारी की है? तो इसने पेटीएम के साथ भागीदारी की है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में startup India seed fund scheme S I S F S की शुरुआत किसने की? ऑप्शन नंबर ए है नितिन गडकरी, बी है श्री अमित शाह, सी है श्री राजनाथ सिंह और डी है श्री पीयूष गोयल। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Shri Piyush Goyal.
रेल वाणिज्य और उद्योग उपभोक्ता मामले में खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री पीयूष गोयल ने 19 अप्रैल 2021 को startup India seed fund scheme की शुरुआत की। इस फंड का उद्देश्य अवधारणा, प्रोटोटाइप विकास, उत्पाद परीक्षण, बाजार प्रवेश और व्यवसायीकरण के प्रमाण के लिए स्टार्ट को वित्तीय सहायता प्रदान करना है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो पीयूष गोयल हैं उन्होंने startup India seed fund scheme की शुरुआत की है। यहाँ पर दोस्तों सीड फंड है, आपको ध्यान रखना है। तो ये किसने शुरुआत की है? तो इसे पीयूष गोयल ने इसकी शुरुआत की है। तो दोस्तों ये थे 22 अप्रैल से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल की वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये था कल की वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। अप्रैल 2021 में एशियन वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप में 119 किलोग्राम भार उठाकर क्लीन एंड जर्क में नया विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर बी था, मीराबाई चानू। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब दिए। और मैं फिर से कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। ये है आज का क्वेश्चन। हाल ही में चर्चा में रहा इंजेन्यूटी क्या है? ऑप्शन नंबर ए है अंतरिक्ष यान, बी है कोविड वैक्सीन, सी है हेलीकॉप्टर और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.